तो हमने Magnetic Effect of Current में ये सीखा कि अगर आपके पास कोई भी Current-Caring Wire है और उसका एक छोटा सा Element है वो Small Element कितना Small Magnetic Field Create करेगा या Generate करेगा उसकी जो Value है वो इसके Equal है Mu0 by 4 Pi I DL sin Theta by R² Byte-Servet's Law पर इससे हमारा काम नहीं चला क्यों नहीं चला? क्योंकि Byte-Servet's Law के अंदर हमने ये देखा वो सिर्फ Small Element के लिए काम कर रहा था हमें तो बड़ी वायर चाहिए थी तो बड़ी वायर को हमने Solve किया और बड़ी वायर के Result में हमने ये देखा कि एक Long Wire है यहां पर हमें B निकालना है तो A पॉइंट नीचे है जिसके अंगल 5-1 है एक उपर है जिसके अंगल 5-2 है और यहां पर अगर आपो B निकालना है तो Mu naught by 4 Pi I divided by A इसके बीच में perpendicular distance sin of 5-1 plus sin of 5-2 यह पहला formula हमने सीखा दूसरा यह सीखा अगर यह wire infinite है दोनों तरफ से तो अंगल 5-1, 5-2 वो क्या पुट करेंगे Pi by 2 और Pi by 2 पुट करेंगे तो जब 90-90 पुट करेंगे 90-90 पुट करेंगे 1 और 1 क्या हो गया 2 तो आंसर क्या हो गया Mu naught by 4 Pi 2i by A बहुत important formula है रदर 5-1, 5-2 से जादा यूज होने वाला formula यह है clear है infinite wire का formula clear है और तीसरा फिर हमने यह सीखा कि अगर आपके पास कोई circular wire है यह री आपके पास circular wire यह री circular wire के axis के ऊपर B क्या होगा circular wire के axis के ऊपर B निकालने का formula अगर इसका radius A है और मुझे आठ डिस्टेंस पे मुझे B निकालना है तो आप इस तरीके से इस formula को यूज करके B निकाल सकते हो mu not by 4 pi 2 pi A का square यह निकी A for radius into I current A square R square 3 by 2 अगर इसमें N number of turns है तो इस result को किसे मुल्टिपार करना पड़ेगा N के साथ और अगर सेंटर पे निकालना है सेंटर पे छोटे R को क्या पुट करना है जीरो तो यहाँ पर जीरो यहाँ पर आजाएगा तो जब सेंटर पे जाएंगे small r zero तो जब small r को यहाँ जीरो पुट करेंगे तो आपके पास आंसर यह आजाएगा तो सेंटर का फॉम्मला बहुत इंपॉर्टेंट है सेंटर अफ लूपे फॉम्मला बी का मुट पाई 4 पाई 2 पाई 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 ए और ऐसे कर N तर्ण है इस रिजल्ट को किस से मुल्टिपै करना है N से मुल्टिपै करना है यहाँ तक क्लियर है अब एक चीज और सीखो जो सबसे इंपॉर्टेंट है जो मैं रूल कर रहा हूँ अमें एक बार रूल सिखा ही दूँ आपको ताकि रोज-रोज का कामी खतम हो ठीक, क्या रूल है रूल यह है कि जैसे suppose हमने लास्ट नहीं भी यह रूल किया था अगर आपके पास कोई current carrying wire है जिसमें I amount of current है आप से कोई यह पूछ रहा है कि इस point P पे magnetic field की direction बताओ पहला तरीका क्या बताया था कि आप अपना right hand ले thumb को current के साथ लेकि आए यह मैंने current के साथ thumb रख लिया तो fingers कहां जा रही है inside तो यहां पर magnetic field कैसे होगा inside और अगर यहां पर कोई point है जहां पर आपको B निकालने है फिर से wire और current current और thumb एक तरफ और B कैसे आएगा इसमें outside तो यह आगया outside कई लोग यह रूलना copy में ठीक तरह लगा नहीं पाते वो copy नहीं घुमाते है मैंने बताया था आपको या उनकी fingers ठीक तरह नहीं answer दे पात तो बात बनती नहीं है तो उसका एक और असान तरीक है आप लीज एक pencil हाट में रखें इसको ना बाहर निकालने ऐसे ऐसे यह निकल गया तो अगर current ऊपर की तरफ है और आप भी यहाँ पे निकाल रहे हैं तो आप खुच सोचें भी कैसे आएगा आउटसाइड यह देखो यह fingers कैसे आएगी आउटसाइड और अगर कोई point यहाँ पे है तो आप thumb को current के साथ रखें और fingers कैसे आएगी inside तो यहाँ पे thumb ऊपर है तो यह fingers inside और अगर कोई point यहाँ पर है तो outside क्या यह point clear है कोई doubt इसमें ठीक तो straight wire के rules clear है आप मुझे इस चीज का answer दें कि अगर कोई wire यह rewire तो आप मुझे यह बताएं अगर current यहाँ carry कर रही है और मेरा कोई point Q यहाँ पे और P यहाँ पे है तो पताएं P point पर magnetic field की direction कहाँ होगी outward होगी अचा कई लोग लगा लेते हैं thumb को current के साथ और ऐसे देख लेते हैं outward कई नहीं लगा पाते तो wire बार निकाल ले current कहाँ पर है इस तरफ है तो thumb कहाँ इस तरफ है point P कहाँ पर है नीचे तो कैसे आ रहे है आपकी तरफ यानि कि outside और उसी तरीके से अगर कोई point wire के उपर है तो यह देखो current यहाँ है और point उपर है तो मेरी तरफ आ रहे है यानि कि inside तो क्या यह rule clear है तो यहाँ पर यहाँ पर वैल्यू बी कि outside आएगी और यहाँ इंसाइगी ठीक यहाँ तक अलाइन वालो को clear है यहाँ तरफ ठीक यहाँ तक अगे इस ते पहले मैं आगे चलों आपको एक काम करने एक और रूल सीखने आपने क्या रूल है? इसको एक बार देखते है रूल यह है कि अगर आपके पास कोई वायर सर्किलर वायर है इस सर्किलर वायर में let us suppose I amount of current है ऐसे जा रहा outta I amount of current है यह रहा अब मैंने rule change करना है क्यों change करना है कि मेरी युर Secret नहीं रही क्योंकि स्ट्रेट वायर का रूल तो मैंने आपको पता ही दिया जो feetway, इसका रूल क्या था street वायर का यह रूल था कि अगर आपको इस पॉइंट पर B निकालना तो right-hand का thumb current के साथ और B inside यह मैंने आपको सिखाया, लेकिन अगर वायर गोल है, आर्क है, कर्व है, स्ट्रेट नहीं है, यह बहुत असान रूल है, यह आपको पसंद आएगा, आप फिर से राइट हैंड ले, राइट हैंड की चार फिंगर, फोर फिंगर्स करंट के साथ घुमा दें, इस बार उल्ट हैंड बी, आउटसाइड फिर देखो, मैंने यह पताया, इसमें चार फिंगर्स जब उयर स्ट्रेट नहीं है, चार फिंगर्स लेनी हैं राइट हैंड की, लेफ्त की नहीं राइट की और करंट के साथ गुमा दें, करंट कैसे हैं ऐसे हैं, ऐसे हैं थम कहां पर आ रह रहे यह देखो current ऐसे गूम रहे है तो thumb कहाँ पर है? बाहर आरहे है समझ में आरहे है? तो फिर देखो current ऐसे है यहा current तो thumb कहाँ पर आ रहे है outside है ठीक है तो यहाँ पर B की value क्या होगी? outside यह जाधा असान है उसमें फिर भी इदर उदर होना पड़ता है इसमें चक्कर ही नहीं है, अगर मैंने कोई लूप लिया, let us suppose suppose मैंने एक लूप लिया यह रहा, और करंट कैसे है ऐसे है, अब सेंटर पे बी कैसे निकलेगा, चार फिंगर्स को बी करंट के साथ गुमा दो तो थम कहा रहे, इंसाइड तो यहाँ पर, क्या आएगा बी की वेल्यू, इंसाइड क्या यह पॉइंट क्लियर है यहां तक कुछ भी दो नहीं करना, चार फिंगर को करंट के साथ गुमा दो, यह देखो तो थम आपको इंसाइड दिखेगा करंट अगर ऐसे जाएगा, तो आउट साइड दिखेगा ऐसे जाएगा इंसाइड दिखेगा, इससे थान क्या होगा वो रूल फिर भी दोड़ा देखना पड़ता है इसमें देखना पड़ता है, इसमें सीध है कोई डाउट इसमें ठीक है, तो आज का lecture कुछ ही नहीं है, end तक बस यही लगाना है और कुछ ही आप नहीं लगाना है तो आज के lecture में बस यह रूल आपसे लगाने हैं ताकि आपको प्रैक्टिस हो जाए यही काम है, तो clear है, आगे कोई अज बस इसी जिधि प्रैक्टिस हो जी है ठीक, करने स्टार्ट अब एक चीज और सीख हो एक चीज और सीख लो यह मानलो एक current-caring वायर है यह current-carering वायर है मानलो इसका सेंटर है तो अगर मैं यह कहूँ की current इसमें ऐसे घूम रहे, तो center पे B कैसे होगा कहा होगा इस तरफ होगा यह देखो देख रहे हो और उसी तरीके से अगर current ऐसे घूम रहे तो B कहा होगा center पे इस तरफ होगा right clear है अब इमेजिन करो current इसमें ऐसी घूम रहे लेकिन मेरे को B की direction center पे निकालनी तो मैंने current को ऐसे घूमाया B तो center पे तरफ होगा right मेरे को B कहा ढूंडना है मेरे को B यहाँ पे ढूंडना है direction यारि कि इसके axis के ऊपर तो अगर current ऐसे घूम रहे यह रहा और मुझे axis यहाँ पे बी के direction पूच निकालनी है rule सेम है जब center के ओप, झब center के ओप बी इधर इधर एधर है तो axis के ओप इधर ही यह रहाँ सेंटर में निकालो, जब एक्सित पी निकालो, rule रहे रहाँ सेंग तो जैसे अगर current ऐसे घूम रहे center के ओप बी कहा होगा इस तरफ और अगर एकस्ट पे जाने है तो भी कहा होगा इसी तरफ होगा गई डाउट इसमे क्लियर है ओनलाने वालों क्लियर है येस सर्थ थीक है अब जो मेरा क्वेस्टन है नेक्स्ट जिसके ओपर मुझे रूल लगाना है वह रूल यह है वो कहता है कि दो लूपस है जो एक लूप से ब्सक्रण यहां पर इनके बीच में दूरी साथ सेंटीमीटर और एक प्व. baru जो हम चार संटीमीटर से के ओपर आपको को फिरेल है क्या निकालना है बी निकालना है फर्स लूप की वज़े से और चार से इस लूप की वज़े से यहां भी निकालना है इस लूप की वज़े से यहां भी निकालना है अब प्रॉब्लम क्या है प्रॉब्लम ही है कि इसमें करंट गिवन है इसमें इसका रेडियस गिवन है इसका और गिवन है, ऐसी इस लूप में करण्ट नहीं गिवन, वह आपको बताने है कितना करण्ट है, कि यहाँ पर कितना करण्ट मैं प्रड्यूस करूँ या कितना सेंट करूँ, अब नेट भी जीरो कब होता है, नेट भी जीरो तब होगा, जब एक लूप जैसे यह वाला लूप ले लेते हैं, यह फस्त लूप है, इसने करण्ट मालो ऐसे जनरेट किया, तो इसके चार सेंटीमेटर दूर भी की डिरेक्शन कैसे होगी, इस तरफ होगी, इस तरफ होगी, अब दूसरा लूप यहाँ पर पड़ा हुए, वो कह रहा है कि बताओ इसमें करण्ट की डिरेक्शन कैसी लें, ताकि यहाँ पर नेट भी जीरो आ जाए, जब करण्ट ऐ कैसे होगा, तो यह अपना फील्ड कैसे जनरेट करेगा, ऐसे, तो यह वाला लूप कैसे जनरेट करता था, ऐसे, यह लूप कैसे जनरेट करें, मैं चाहता हूँ ऐसे, ताकि दोनों भी एक दूसरे के क्या हो, ऑपोसेट, और ताकि दोनों भी की वैल्यू सेम हो, और डिरे इसका भी इस तरफ हो, राइट? तो लॉजिक समय में आया? बोलो से एक बार दुबारा बता दूँ देखो, इसके अंदर मैंने बताया ये एक लूप है और ये एक लूप है ये जो एक लूप है इसमें करंट ऐसे है तो बी कैसे होगा मेरी तरफ? बी कैसे होगा मेरी तरफ? तो वो कह रहा है कि बताओ इसमें करंट की डिरेक्शन क्या रखूँ ताकि इसी पॉइंट पर नेट भी जीरो आजाए आप देखो ना ये जो लूप है ये जो लूप है अगर बी ओ पॉइंट पर कैसे जनरेट करती है ये जो लूप है ओ पॉइंट पर अगर यहां भी जनरेट करती है तो ये जो लूप है मैं चाहता हूँ करंट ऐसे जाए ताकि भी यहां जनरेट करे तो इसमें करंट अगर ऐसे है तो भी ऐसे है तो इसमें करंट अंदर जाएगा तो भी इधर होगा ताकि मैं यह चाहता हूँ कि दोनों भी की value equal हो जाए और net answer क्या जाए zero. Net क्यों zero आए? क्यों क्यों question में mentioned है कि net answer should be equal to zero. तो क्या यह logic clear है? ठीक. तो अब मुझे क्या करना है? मुझे B1 निकालना है, मुझे B2 निकालना है और दोनों को equate करना है ताकि net answer क्या जाए? Zero. तो मैंने इसमें क्या किया? इसके अंदर पहले मैंने first loop लिया. First loop में A पता है और R पता है और I पता है. तो मैंने इसमें formula लगा दिया यही वाला जो उपर हमने निकाला था. A पता है, R पता है, A पता है. तो यह formula मैंने लगा दिया कि 4 cm दूर यहाँ पर B क्या होगा? आ गया? फिर इस loop की बारी आई. इस loop ने भी यहाँ B जनरेट किया. इसका A कितना है 4, इसका R कितना है 3, लेकिन मुझे इसका current नहीं पता. मुझे यह पता है, net B कै, 0. तो मैंने दोनों B को equate करके, I2 की value को calculate करके answer आएगा. calculation बढ़ी है, ऐसा question तो आए नाए, पर आपको concept समझ में आया, कि कैसे आपने इन directions की बेन आप सोच भी नहीं पाऊगे, इसमें क्या करना है? अब जो असली questions है, जो आते हैं paper में वो ऐसे हैं, अब देखो यह important है, और यह असान भी है, और इंटरस्टिंग भी है, इसकी calculation भी बहुत असान है, इस topic को बड़े ध्यान से देखो, topic स्टार्ट करने से पहले, आप ने क्या किया? अगर आपके पास एक circular loop है, जिसमें i amount of current है, और इसका radius r है, तो मेरा question है, इस circular loop के center पे b की क्या value होगी? तो आप answer गो लेंगे, mu not by 4 pi, 2 pi i by r, क्या यह point clear है यहां तक? तो b की value आगी center पे, अब question यह है, कि यह arc है, इस arc में current है, circle loop नहीं है? arc है, arc में current है, और आपको यहां पर theta angle पर क्या निकालना है, b की value निकालनी है, तो logic समझें, अगर यह full circle होता, तो center पे angle कितना बनता 2 pi, पर यहां पर 2 pi नहीं है, अगर यह circle होता, center पे angle 2 pi होता, तो सोचो, अगर center पे angle 2 pi है, तो center पे b की value कितनी है, mu not by 4 pi, 2 pi i by r, लिख लि अगर angle 1 होता, unit, तो इसको इससे क्या किया, divide, और अगर angle theta होता, तो इससे क्या कर दिया, theta से multiply, तो standard यह formula box में डाल के याद कर लो, किसी भी arc में अगर current है, तो b का formula क्या लगेगा, mu not by 4 pi, theta i by r, clear है, जैसे, जैसे, लगाना कैसी असको धिहान से देखो, जैसे अगर यह formula arc का हो गया, अगर यह arc पूरी complete circle होती, तो angle क्या होता, 2 pi, center पे angle क्या होता, 2 pi, तो एक काम करो, theta के जगा 2 pi पुट करो, same answer आगया, अगर यह arc semi circle होती, तो इंगल क्या होता पाई तो थीटा को पुट कर दो अंसर आगया अगर ये आर्क ने सेंटर पे अंगल बनाया पाई बाई फॉर तो बी के फॉर्मले में थीटा की जगा पाई पाई फॉर अब कोई भी आर्क आजाए स्टेट लाई नाए हमें एंगल डूंडते जाना है व तो B कैसे आएगा? इंसाइड. सेम रूल इसमें, चार फिंगर करंट के साथ तो B कैसे आएगा? इंसाइड. सेम रूल इसमें, चार फिंगर करंट के साथ तो B कैसे आएगा? इंसाइड. सेम रूल इसमें, चार फिंगर करंट के साथ तो B कैसे आएगा? inside right और ये मैंने revise करवाने के लिए लिखा हुए है ताकि आप भूलना जाए directions का rule अब हमने दो सीख लिए पहला straight wire है अगर कोई straight wire current उपर जा रहा है और मैं अगर आपसे पूछू कि यहाँ पर B की direction क्या होगी तो आप thumb को न लेके जाएंगे और B कैसे होगा inside और यहां पर current ठंक के साथ है यहां पर B कैसे होगा outside rule clear और अगर circle होगा circle के अंदर current चार finger current के साथ तो B कैसे होगा inside ऐसी इसमें कैसे होगा outside तो यह rules इसलिए बार-बार लिखे जा रहे है photography के ताकि बार-बार revision के time पे आपको पता लगता रहे हमने क्या किया clear है तो जितना lecture हमने किया इसके बेस पे आज के अब numerical start है तो पहला numerical है आपको ये एक figure given है आपको इस figure में current given है आपको इस center O पे net B की value बतानी है क्या होगी ठीक तो ये current आया straight फिर ये क्या हुआ semicircle फिर ये क्या हुआ straight straight semicircle straight आपको कहां पे भी निकालना है O point पे ठीक इस से पहले आप इस type की problems को करें एक rule सीख लें और अगर आपके पास एक straight wire है जिसमें I mount of current है अगर कोई ये पुछे straight wire के axis के ऊपर कोई point है B यहां पे यहां पे B निकालो ठीक अगर ये wire है इसके axis के ऊपर कोई point है या इस wire के ऊपर कोई point है B निकालो क्या होगा तो याद रखना इसका answer 0 होगा क्योंकि angle बनेंगे ही ना 5 1 बनेगा ना 5 2 बनेगा 0 0 sin 0 plus sin 0 क्या हो जाएगा 0 ही होगा तो आपने 0 बोलना है तो अगर कोई state wire है state wire के ऊपर कोई point है तो तो 0 रादर उसके axis पे भी कोई point है तो भी answer 0 ही होगा तब अब आप इस question को एक बार देखें कि इस wire में जो question is में wire के तीन हिस्से कर लें state wire, curved wire and again state wire ठीक है देखो इस question में मैंने अपनी wire के तीन हिस्से कर लिये straight, semicircle, straight क्योंकि मेरा B कहा निकालना है O point पर, O point इस straight wire के axis पे लाई करता है तो इसका contribution straight पे क्या होगा, 0 ये straight wire के axis पे O point लाई करता है तो इसका contribution पे क्या होगा, 0 दो तो टोड़ गई, क्या बचा, semicircle, semicircle का formula क्या होता है mu not by 4 pi, pi i by r, क्योंकि semicircle ने angle क्या बनाना है pi, तो pi i by r, को doubt इसमें बिना direction के question ठीक नी होगा, direction बोल दो right hand, 4 finger current के साथ, तो b कैसे आएगा inside, तो end में लिख देना यहाँ पर, inside लिखना पड़ेगा लिख लो, तो यहाँ पर जो net value आएगी, वो कैसे आएगी इसमें, inside आएगी clear है, तो कैसे आपने wire के कुछ parts लिए straight अलग calculate करना है, और arc अलग calculate करना है, और बाद में vector sum लेना है, right clear है यहाँ तक, अब इसमें जैसे यह figure है, इस figure के अंदर इस figure के अंदर, फिर से यह first wire, second wire और यह third wire क्योंकि C point पर अगर B निकालना है, तो इस line के axis पे लाए करता है, तो इसका contribution नहीं होगा, यह wire के axis पे C point लाए करता है, contribution नहीं होगा, और अब इसकी बात करें, यह semi circle है, तो B का formula mu not by 4 pi, pi i by r, direction बताओ, चार finger ऐसे नहीं है, चार fingers ऐसे हैं, तो अगर current ऐसे जा रहा है, तो thumb कैसे आएगा, inside आएगा, तो आप इसको vector भी लगा सकते है, vector क्यों लगाएंगे, क्योंकि इसके value के साथ मैं क्या mention कर रहा हूं इसकी direction, अगर value करूंगा फिर vector मत लगाना, value plus direction में लग जाएगा, तो क्या यह point clear है, B vector कैसे निकलेगा इसमें, ठीक है, फिर देखते हैं, यह देखो, यह वाला case में same है, इस case के अंदर भी same है, यह वाली wire C point पर contribute नहीं करेगी, यह वाली wire भी नहीं करेगी, semi circle का result क्या होगा, mu naught by 4 pi, pi i by r, pi i by r, direction कैसे, outside, तो यहाँ पर क्या आएगा, outside, clear है यहाँ तक, समझ में आ रहे हैं, तो यह answer आएगा, next है, next question को एक बार देखो, यह जो wire है, straight, यह infinite है, लंबी wire है, यह एक infinite wire है, और यह एक circle है, circular loop है, तो हमें infinite का result भी आता है, और हमें circle का भी आता है, तो infinite का देखें, तो infinite wire, कि अगर आप बात करते हो, यह ही infinite, आपको भी कहाँ निकालने है, center पे, right, आप मुझे यह बताओ कि इस infinite wire से, इसका perpendicular distance कितने है, r, infinite wire से perpendicular distance r है, तो infinite wire की वज़े से formula हमें आता है, तो मालो यह one number wire है, मालो यह two number wire है, तो first wire infinite है, mu naught by 4 pi, 2i divided by r, तो infinite wire का formula लगया, clear है यह यह तक, ठीक है, तो infinite wire का formula लगा दिया है, अब बात करते हैं, circle की, circle के अंदर center पे, b का formula क्या होगा, mu naught by 4 pi, 2 pi i by r, तो circle का formula लगा दिया, लेकिन याद रखना, यह लिखने से answer नहीं आएगा, क्योंकि o point पर infinite wire भी लगा रही है, और circle भी लगा रहा है, direction बोलो, सबसे पहले directions, okay, straight wire, बोलो इसकी वज़े से क्या होगा, thumb current के साथ, और point कहाँ पर है, ऊपर, तो कैसे आएगा, outside, तो यह current है, outside, तो यहाँ पर क्या लिखना पड़ेगा, outside, right, अब circle है, circle में current के साथ, चार finger है, तो b कैसे आएगा, outside, तो यह भी क्या आएगा, outside, अब अगर net b निकालना है, तो net b की जो value होगी, वो क्या होगी, b1 vector plus b2 vector, इन दोनों को add करना है, और net direction कहाँ लिखनी है, outside, put out इसमे, clear है, online clear है, yes sir, yes sir, अगर मान लो, circle में, circle में लेनी है कि किसमे, circle में अगर current ऐसे होता, तो फिर यह direction कैसे होती, inside, फिर एक उता outside, एक उता inside, तो फिर बड़ी वेल्यू में से छोटी वेल्यू को माइनस करना पड़ना था फिर प्लस नी होगा, अगर same direction में बड़ी में से छोटी माइनस, right? अगर एक वेल्यू भी outside है और एक inside है, zero ना उता, क्योंकि दोनों की B की value में difference है, zero तब होता है, जब अंदर और बाहर का B की magnitude same है, circle का और infinite wire का तो magnitude different है, तो बड़े में से छोटा माइनस करना पड़ेगा, ठीक? next question, try करें, लिखें value क्या होगी? क्या है, झाल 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 आगे देखो प्लीज देखो इसमें इसके अंदर आपको कुछ वायर्ज आर्क की फॉर्म में नजर आ रही है और कुछ वायर्ज आपको स्ट्रेट नजर आ रही है तो अगर आप इसमें ध्यान से देखें ठीक ठीक है तो इसमें यह चार वायर्ज है और आपको भी कहां पे निकालना है वो पॉंट पे निकालना है तो रूल नमबर वन यह जो वायर्ज ट्रेट है इसके आक्सिस पे ओल आई करता है तो इसका contribution 0 फिर इसके उपर, इसके axis पे O लाई करता है, इसका contribution 0 अब क्या बचा, दो आर्क बच गई पहली आर्क और रेडियस क्या A और दूसरी और रेडियस B तो पहली आर्क, वायर नमबर 1 का फॉर्मुला क्या बनेगा म्यू नॉट बाई 4 पाई थीटा आये, थीटा कितने है अल्फा आये बाई रेडियस कितने है, A तो यह क्या आगया, बीवान आगया उसी तरीके से B2 B2 will be equal to mu0 by 4 pi, अल्फा आये डिवाइड़ बाई कितना B, को डाउट इसमें ठीक है, तो अल्फा प्याई चोटी यह किसे होगा, उसने भी अंगल अल्फा लगाया बडेडा ने भी अंगल अल्फा लगाया अब जो चोटी आप है उसका करंट कैसे है, ऐसे है तो बी कैसे होगा, आउटसाईड तो यह पर लिख लेते हैं 12 बढ़ा है फर चोटy एक रेडियस और एक inside clear है यहां तक, अब मुझे यह बताओ कि कौन सी B की value बड़ी है B1 बड़ा है क्यों उसका radius छोटा है, radius छोटा है तो B बड़ा है, तो net B की जो value आएगी वो क्या आएगी? B1 minus P2, तो आप इन दोनों को minus कर लें alpha और I common आजाएगा 1 by A minus 1 by B, क्योंकि B1 बड़ा है और यह outside है, तो net answer भी क्या लिखना पड़ेगा outside क्या यह point clear है यहां तक, कैसी सूचना है इसमें? ठीक, right तो यह सका answer है Sir तो रिपीट कर देता हूं एक बार देखो यह एक बार straight wire है इसका contribution O पे 0 straight wire है O पे contribution 0 यह एक आर्क है आर्क ने angle alpha बनाया तो B की value mu naught by 4 pi alpha i by A और same arc ने angle बनाया यहां पर alpha same तो mu naught by 4 pi alpha i by again radius कितना है? B पर क्योंकि A radius चोटा है B बड़ा है तो A चोटा है तो B1 बड़ा है B बड़ा है तो B2 चोटा है तो B1 बड़ा है B2 चोटा है net value क्या होगी बड़ी में से चोटी value को क्या कर देना है minus तो क्या यह point clear है ठीक online clear है yes ठीक next question झाल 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 तो इसमें आपको question में ये given है कि आपको पास एक wire है क्या wire है ये straight wire है फिर ये arc है और फिर से straight wire है आप इसको तीन हिस्सों में बांट लो wire no.1, wire no.2, wire no.3 तो rule no.1 जब मैं straight wire की बात करता हूँ तो ये straight wire के axis पर ये o point लाए करता है तो इसका contribution b में 0 उसी तरीके जे straight wire है o point है तो इसका contribution b जीरो अब ये जो बड़ी arc है उसने center पर क्या angle बनाया ये angle अगर 90 है तो ये angle क्या बनेगा 360 माइनस 90 यानि की 270 और 270 को लिखते है 3 pi by 270 पुट ने करते 3 pi by 2 तो b का formula उस उपर वाली arc की वज़े से mu not by 4 pi theta की जएगा 3 pi by 2 current by कितना r तो ये formula बनेगा theta i by r और theta में 3 pi by 2 पुट करना पड़ेगा जोकि 270 डिगरी होता है तो direction current की direction में 4 finger तो b कैसे आएगा insight तो b inside answer right clear रहां तक तो दोनों रूल समझ में आ रहे हैं इसलिए आज का lecture यही रखा गया है ता कि आप अच्छे से rules को प्रैक्टिस करें कि मैंने खुजी कहा था कि इसके बिना बात बनेगी तो बैटर है कि हम आज के lecture में rules ही प्रैक्टिस करें ता कि आपकी थोड़ी कमांड बैटे question पे और आने वाले time में दिक्कत ना आए राइट जैसे यह question है इस question में यह मानलोग infinite wire है यह infinity से आ रही है यहां पर आती है तो straight wire यहां से यहां तक है उसके बाद क्या है उसके बाद एक circle है उसके बाद फिर से straight wire infinity तक जाती है आपको ओ point पर net B बताने क्या होगा इससे पहले आप इस question को करें आप एक rule समझ लें यह एक infinite wire है एक तरफ से दूरसी तरफ से यहां पर उक जाती है तो दूरसी तरफ से यह infinite नहीं है और आपको भी कहा निकाल लें यहां पर निकाल लें at a distance of a तो यह दोनों तरफ से अगर infinity होती तो ऐसी दिखती आपको ऐसी दिखती और अगर ऐसी दिखती दोनों तरफ से infinity तो B का formula होता मुनाट भाइ 4 पाइ 2 आपको यह दोनों अगर यहां से फाइनाइट होती तो मैं एक एंगल ढूंडता यहां से फाइवन और हाँ एक तरफ से इन फाइनाइट है तो एंगल क्या आएगा पाइवाइ 2 तो यह केस बनता पर यह भी केस नहीं है मेरे को यह वला डाइगराम गिवन ही नहीं है वाइर है ही नहीं तो ओविस्कि एक एंगल फाइवन क्या हो जाएगा यहां से जिरो जब यह वाइर कॉंटिनू नहीं कर रही है यहां पे तो इस परपेंडिकुलर डिस्टेंस के इधर एंगल ही नहीं बनेगा कैसे इंफिनाइट वाइर है यहां तक है और आपको भी यहां निकालना है बिल्कुल सेम डाइगराम मैं यहां ड्रॉ किया इस में और इस वाइर के रिजल्ट में कोई फरक नहीं है क्लियर है तो आप क्या करेंगे पहले वाइर नमबर वान लेंगे फिर वाइर नमबर टू लेंगे फिर वाइर नमबर थ्री लेंगे फिर वाइर नमबर फॉर लेंगे काफी लोग यह सोच रहे होंगे यह थ्री और टू और थ्री क्यों कर दिया यह तो सरकल है सर्कल का स्ट्रेट वे फॉर्मॉला लग सकता है कि नहीं लग सकता है कि नहीं लग सकता है कि नहीं लग सकता है क्योंकि उपर से आता हुआ करंट आदा आदा डिवाइड हो गया इधर से आदा इधर से आदा हो गया वो फॉर्मॉला सर्कल का तब लगता है जब पूरे सर्कल कि ऐ डिष्な है विम्हास्तर हो फिर जिम साम हम कि आधर सभी जummy sirkel रगए गविग गया तब आपका फरमॉला सब्सक्रां है लग लएगा इस समी सर्काल रग लगेगा और चाहिस समीं सर्कल का अलग लग लगएगाetzen, है pent डिवाइड हो गया ना हमने किया जंक्शन आ गया जंक्शन से आगे येलो नहीं अच्छा एक शावर लगा हुए पानी आ रहा है पाइप से होल्स कर दिये देखो पूरी बशार आती है पूरा करंट आ रहा है और देखो पूरा का पूरा जा रहा है क्या प्रॉब्लम है दिवाइड हो सकता है और करंट भी दिवाइड हो सकता है यह रहा है फस्ट और फोर तो एकुल होगा है मैंगनिट्यूट में तो सब ठीक है नेट अंसर डायक्शन में निकलेगा एक एकर करते हैं देखो सबसे पहले काम करते हैं हम इसके अंदर डायक्शन हम इसमें पहले first wire लेते हैं आप बस मुझे ये बताओ कि जो wire number 1 है B1 उसमें formula mu naught by 4 pi current 5 ampere ये radius चलो R लेते हैं divided by R I by R, sign of बोलो एक angle कितना लेंगे यह से 0 और एक angle कितना लेंगे 90 क्या ये steps अबको clear है ये ही same case है ये बनाया और ये बनाया में फरक तो ही ही कुछ भी, कोई doubt इसमें, तो B1 clear है next, wire number 2 की बात करते हैं जो कि semi circle है, semi circle का formula mu naught by 4 pi pi I divided by R और I की value यहाँ पर 5 ampere है ये भी clear है semi circle में pi I by R ठीक, next third की बात करते है third भी semi circle है mu naught by 4 pi pi into current divided by R same value जो value ये semi circle देगा, वही value ये semi circle देगा ये भी clear है right direction बाब में देखते हैं last ये wire, अब last wire की situation वैसी है जैसे उपर वली wire की है तो last wire में ये distance कितना है R, अब last wire आगे continue तो की नहीं तो एक angle क्या बनेगा, 0 और एक क्या बनेगा, infinity की वज़े से, 90 तो यहाँ पर जो B of 4 है last wire, तो mu naught by 4 pi current कितना है इसमें I divided by R into sin of कितना 0 plus sin of कितना 90, को doubt इसमें क्या ये point सबको clear है ठीक, values में कोई doubt तो प्लीज बताओ direction बाब में देखते हैं online बनेगों clear है values Sir, एक बार वो B4 बता दो फिर से Sir, एक बार वो please B4 की value किसे बता दो B4 में और B1 में आपको फरक का नजर आ रहा है जब आपको B1 नजर आ गया कि एक B4 और B1 में फरक ही नहीं है यहाँ पर यह स्टार्ट हो रही है तो यह अगल 0 और यह 90 सेम यह स्टार्ट हो रही है यहाँ से स्टार्ट हो यह 90 Sir, इस में करंड की direction और आपोसेट में है मैंने direction की तो बात नहीं की ना मैं तो आप से पूच रहा हूं कि आपको value समद में आगी direction ना बता रहा हूं आपको direction के discussion अभी करेंगे आपको value लिखनी आगी यह आगया एक एंगल 0 और यह 90 यह सर बस अब direction की बात करते हैं अब direction के लिए ध्यान से देखना direction के लिए यह current इदर है current यह रहा okay एक काम करते हैं पहले wire1 की बात करते हैं current की तरह इदर है कितने लोग बोलते हैं कि इसकी current का यहां पर contribution outside होगा और कितने बोलते हैं inside होगा अचा एक काम करो यह रहा यह wire है आप लीज वायर को बोड के बाहर निकाल लो यह आगई बाहर यह बाहर है current इदर आ रहा है मानते हो point कहां पर है नीचे है yellow current यह रहा wire नीचे है जब नीचे है तो आपकी तरफ आपकी तरफ का मतलब board के बाहर outside क्या यह point समझ में आ रहा है तो यह देखो यह रह current और point outside तो B1 के bracket में क्या put करें outside clear हो गया अब बात करते हैं इस semicircle की semicircle में 4 finger semicircle ऐसे तो क्या आएगा outside लेकिन साथ की साथ यह semicircle में इस semicircle के अंदर क्या होगा current inside मैंने गलती की मैं इसको correction कर रहा हूँ यहां से 5 ampere current आया था फिर वो डिवाइड हो गया था तो मुझे यहां लेना चाहिए 5 by 2 and 5 by 2 ताकि total current 5 आए तो ध्यान से तो मैंने यहां पर 5 by 2 लिया तो मुझे यहां पर 5 by 2 और यहां पर भी 5 by 2 लेना चाहिए क्योंकि 5 5 तो फिर 10 हो गया तो 5 आया था आदा इस वायर में, आदा इस वायर में क्योंकि गोल नहीं हूंआ आदा गया तो 5 by 2 फायर, फरक कोई नहीं पड़ा क्योंकि इसने produce किया outside और इस semi यहाँ पर लिख लेते हैं outside यहाँ पर B2 ने ध्याना अगे इसने कैसे generate किया outside तो इसने क्या generate किया inside, देखो न इसमें current ऐसे जा रहे है तो inside, अब देखो न यह फाइदा ही नहीं हुआ लेके क्योंकि यह जितना outside generate करेगा यह उतना ही inside generate करेगा और value भी same है तो इनका जो affect है आपस में क्या हो जाएगा तो यह तो लेने का फाइदा ही नहीं हुआ अब last यह बताओ इस wire की वज़े से B की direction क्या होगी? यह रह current और B कैसे होगा? outside यह रह current तो B कैसे होगा? outside तो यहाँ पर क्या लिखेंगे? outside अब B1 कैसे है? outside, B2 कैसे है? outside, दो cancel होगे net B क्या होगा? इन दोनों को add करेंगे net answer outside clear है यह तक? online वलों clear है? yes sir ठीक next next के अंदर आपको चार वायर गिवन है ध्यान से इतर ध्यान से देखना first वायर यह मैंने बड़ी आर्क ले ली दूसरी वायर यह स्ट्रेट ले ली तीसरी यह स्ट्रेट ले ली चौती यह ले ली अब यह जो ओ पॉइंट है वो इस वायर के एक्सिस पे लाई करता है तो इसका contribution क्या होगा? 0 इस वायर का contribution क्या होगा यहां पर? 0 ठीक यहां तक 0 and 0 अब इस आर्क ने सेंटर पे एंगल क्या बनाया? अलफा तो दूसरी वायर आर्क ने क्या बनाया? 2 पाई माइनस अलफा तो अंगल भी क्लियर है अब नेक्स्ट क्या करने है वायर नंबर वान का contribution लिख देते हैं वायर नंबर वान में मुणोड भाई 4 पाई थीटा थीटा कितने है? 2 पाई माइनस अलफा थीटा आए डिवाइड भाई रवन थीटा इपाई र राइट क्लियर है? और एस ही अगर बी टू की वेल्यू की बात करें परे वेल्यू वेल्यू लिख रहे हैं इसमें बाद में देखते हैं एंगल कितना इसका? अलफा इंटू आए डिवाइड वाई रिडियू कितना है? आटू अब एक बाद मताओ इसमें इसमें करंट के साथ चार फिंगर है तो बी कैसे होगा? इनसाइड चार फिंगर ऐसे हैं इनसाइड और इसके अंदर भी चार फिंगर करंट के साथ है तो बी कैसे होगा? इनसाइड तो दोनों के दोनों कैसे हैं? इनसाइड एंड इनसाइड तो नेट बी की वेल्यू में दोनों की दोनों वेल्यू को एड़ करके नेट आंसर भी किस तरफ होगा इंसाइड तो मेथट समझ में आ रहे हैं सबको यहां तक ठीक है जैसे यह question है इस question के अंदर एक straight wire है और एक arc है चेक करो छो बता है जैसे उनेट कर दो देखो इस question के अंदर आपको यह गिवन है सबसे पहले एक straight wire है जो कि इन फाइनाइट नहीं है और एक आर्क है आर्क ने क्योंकि इस ने अंगल 90 बनाया तो यहां पर क्या बनाए तो यहां पर क्या बनाए तो यहां बनाए तो यह यह वायर दिख रही आपको यह एक फाइना 45 तो 5 1 5 2 आ गया तो जो straight wire है उसका result क्या होगा जो straight wire है A B इसका result होगा mu 0 by 4 pi current I divided by distance कितने है A sin of 45 plus sin of 45 क्या step clear है क्या एक 5 1 एक 5 2 infinite का case ही नहीं है total angle 90 था अदाद हो गया 45 45 ठीक है यहां तक direction बताओ साथ साथ inside check करें क्योंकि current इस तरफ जा रहा है यह रहा तो point उपर है तो finger कैसे जाएगी 4 inside तो यहां पर क्या एगा inside right clear है ठीक तो यह current गया 4 finger inside अब यह आर्क की बात कर लेते हैं तो B की value आर्क की वज़े से mu naught by 4 pi 3 pi by 2 theta i divided by radius r direction बो लो चार फिंगर ऐसे तो यह भी कैसे inside तो inside inside में दोनों values को end में क्या करना पड़ेगा add करना पड़ेगा answer right क्या आरा खिंगर गां अबस्टब्स और रजम क्या है उतकि करना थाराई तो यह रहर लाँ का के च।भ़े Il, क्या हूव ऊ UH झाल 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 ये क्वेश्चन एक बार चेक करो प्लीज इस क्वेश्चन के अंदर दो रिंग्स हैं दो रिंग्स हैं एक होरिजॉंटल प्लेन में है और एक वर्टिकल प्लेन में हैं और आपको भी कहा निकालना है इनके सेंटर पे निकालना है नेट भी क्या होगा अच्छा ऐसे करेंगे अगर ऐसे देखो के मुश्किल होगी यह लो यह रिंग लियाता हूँ मैं एक रिंग कैसी है होरिजॉंटल है ऐसी है तो यह रिंग है इसमें करंट कैसे है ऐसे है करंट ऐसे जा रहा है तो यह मैंने इसको बाहर निकाला यह करंट तो बी कैसे होगा अपवर्ड कोई डाउट इसमें और सर्कल के सेंटर पे बी का फॉर्मॉला क्या होता है मून नद बाइ 4 पाय 2 पाय आई पाय आई आ गया दूसा लूप निकालते हैं ये लोग वर्टिकल है ये मैंने बोट से बार निकाल दिया करंट कैसे है ऐसे है ये करंट है क्लियर है यहां तक तो अब करंट कैसे है ये रह ऐसे है तो बी कैसे होगा इस तरफ होगा कितना होगा सेम निद बाइ 4 पाय 2 पाय आई बाइ आर अब बी और बी आपस में परपेंडिकुलर नेट बी निकालने अब नेट बी निकालने तो नेट बी कैसे होगा vector sum, दोनो B में angle कितने है 90, तो answer क्या आएगा under root of B1 square plus B2 square, तो answer आगया यह देखो, पुट कर दा answer आगया अब क्योंकि net B is a vector अगर vector है, तो यहाँ पर angle भी ढूदना पड़ेगा, तो tan theta क्या होगा अगर यह B of P है, तो यह भी B of P है, और यह B of Q है, तो झीक, तो अलने बलोगो को प्लीर है अघगा इसाओंे wटा severe यह अब इसे इप चलीवे रज़ेगा यह अव्या पर ना के लिए ट को array मारेगा यह फितो लिए झीक कम से अवी सर्ण जयरा, स्कारण ज़िए कर भी बाई भीड़, फिए भीड़, राऊ झाल झाल